हे गाइस तो आज मैं आपको बताऊंगा ऐसी पांच कार्स जिनको आपको 2022 में लेना चाहिए। मतलब ये कार्स आपके लिए वर्थ इट रहेंगी और एक तरीके से ये आपके लिए पैसा वसूल होने वाली है। तो यहाँ पर नंबर वन पर आती है सुजुकी बलेनो 2022। तो दोस्तों यहाँ पर हाल फिलहाल में ही बलेनो 2022 लॉन्च हो चुकी है और अब इस कार में आपको काफ़ी शानदार फीचर्स और बहुत ही बढ़िया लुक्स मिल जाता है। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको इस कार की प्राइसिंग बता दूँ तो ये कार चार वेरियंट्स में अवेलेबल होती है। पहला है सिग्मा, दूसरा है डेल्टा, तीसरा है जीटा और चौथा है अल्फा। बेस मॉडल सिग्मा की प्राइसिंग है six lakh thirty five thousand ex showroom और इसका जो टॉप मॉडल है अल्फा, उसकी प्राइसिंग आपको पड़ती है nine lakh forty nine thousand ex showroom Delhi. जितनी भी प्राइसिंग मैं आपको बताऊंगा वो एक्स शोरूम होने वाली है और जो उसका टॉप मॉडल है वो आपको ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में अवेलेबल होने वाला है। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि अब ये कार आपको मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में ही मिलने वाली है। सीवीटी को यहाँ पर पूरी तरीके से कंपनी ने हटा दिया है। बाकी आपको सामने प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिलता है, साइड में आपको हेलोजन इंडिकेटर मिल जाते हैं और इसमें नीचे आपको तीन डिवाइडेड सेक्शन में एलईडी डीआरएल अवेलेबल हो जाते हैं और सबसे नीचे आपको एलईडी फॉग लैंप इस कार में मिल जाता है और अब इस कार की जो ग्रिल है उसको भी बड़ी कर दिया गया है। तो ओवरऑल जो सामने का लुक है इस कार का वो देखने में काफ़ी शानदार लगता है। न्यू सिक्सटीन इंचेस के डुअल टोन एलॉय व्हील्स आपको इस कार में मिलने वाले हैं जो कि आप देखने में बहुत ही बढ़िया लगते हैं। वहीं दोस्तों पीछे आपको न्यू एलईडी टेल लाइट की डिजाइनिंग मिलती है और जो इंडिकेटर्स हैं वो आपको बल्ब में ही अवेलेबल होने वाले हैं। Reverse parking camera, reverse parking sensors और अब दोस्तों इस कार में आपको 360 डिग्री का पार्किंग कैमरा भी मिलने वाला है। सामने भी आपको कैमरा मिल जाता है, तो ये बहुत ही अच्छा फीचर इस कार में एडअप कर दिया गया है। अंदर देखें तो अंदर भी आपको नई फैब्रिक में सीट्स अवेलेबल हो जाती हैं। यहाँ पर दोस्तों इस कार में स्टीयरिंग व्हील आपको फ्लैट बॉटम मिलता है और अब इस कार में आपको एचयूडी भी मिल जाता है, मतलब हेड्स अप डिस्प्ले। मतलब इसके हेड्स अप डिस्प्ले में आपको गियर इंडिकेटर, आरपीएम, स्पीडोमीटर और टाइम जैसी चीज़ें शो हो जाती है। इंफोटेनमेंट सिस्टम का जो लेआउट है उसको भी काफ़ी हद तक इंप्रूव कर दिया गया है। आपको जो टच रिस्पॉन्स है वो भी आपको ठीक ठाक मिल जाता है और अब आप इस कार को ब्लूटूथ से भी कनेक्ट कर सकते हो। और दोस्तों अगर आपकी कार में फ्यूल कम है ना तो इसका जो स्पीकर है वो आपको बोल के बता देता है, तो ये काफ़ी अच्छा इंडिकेशन इस कार में आपको मिल जाता है। बाकी कंफर्ट आपको बलेनो में पहले भी अच्छा मिलता था और अभी भी आपको बढ़िया मिल जाता है। और यहाँ पर इस कार में आपको बूट स्पेस भी शानदार मिल जाती है। अगर यहाँ पर बात करें ग्राउंड क्लियरेंस की तो 170 mm का ग्राउंड क्लियरेंस आपको इस कार में मिलने वाला है। तो दोस्तों ये कार आपके लिए एक परफेक्ट चॉइस हो सकती है। हालांकि यहाँ पर बिल्ड क्वालिटी से रिलेटेड कोई भी अपडेट निकल कर नहीं आई है, मतलब सेफ्टी रेटिंग से कोई भी अपडेट निकल कर नहीं आई है, लेकिन मैं उम्मीद करता हूं कि इस कार में आपको अच्छी सेफ्टी रेटिंग मिले, क्योंकि पहले के मुकाबले अब इस कार का जो क्रैब वेट है वो 50 किलो बढ़ चुका है। तो ये थी हमारी पहले नंबर की कार जो कि है सुजुकी बलेनो। नंबर टू पर आती है टाटा पंच। अगर आपका बजट कम है तो आप डेफिनेटली इस कार की तरफ जा सकते हो, ये आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन हो सकती है। यहाँ पर दोस्तों इस कार में आपको चार वेरिएंट्स मिलते हैं। पहला है प्योर, दूसरा है एडवेंचर, तीसरा है अकॉम्प्लिश्ड और चौथा है क्रिएटिव। बेस मॉडल की प्राइसिंग है five lakh sixty four thousand और टॉप मॉडल की प्राइसिंग है एट लाख नाइन्टी एट थाउज़ेंड। बाकी दोस्तों यहाँ पर इस कार का एक नया एडिशन भी लॉन्च हुआ है जिसका नाम है काजीरंगा और ये सिर्फ आपको टॉप मॉडल में ही मिलता है। इसकी प्राइसिंग है नाइन लाख एटीन थाउजेंड। तो अगर आप एक नया कार लेने का सोच रहे हो, टाटा पंच में एक नया कलर लेने का सोच रहे हो, तो आप इस कलर की तरफ जा सकते हो। बाकी दोस्तों यहाँ पर जो कार का लुक्स है वो बहुत ही शानदार है। छोटी सी कार है, देखने में काफ़ी क्यूट टाइप लगती है, काफ़ी सुंदर टाइप ये कार लगती है। 16 इंचेस के डुअल टोन कलर आपको अलॉय व्हील्स इस कार में मिल जाते हैं और जो फिट एंड फिनिशिंग कार की वो देखने में काफ़ी अच्छी है और बहुत ही अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ आपको ये कार मिलती है। इस कार में दोस्तों आपको 5 स्टार की सेफ्टी रेटिंग मिलती है, तो ये बहुत ही अच्छी बात है कि इस कार में आप पूरी तरीके से सेफ होने वाले हो। यहाँ पर दोस्तों इस कार में आपको 187 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। बूट स्पेस की बात करें तो 366 लीटर का बूट स्पेस आपको इस कार में मिल जाता है। जो इस कार के इलेक्ट्रिकल्स हैं वो भी काफ़ी शानदार है। सामने आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिल जाता है जिसकी जो विजिबिलिटी है वो भी काफ़ी शानदार है और नीचे आपको एलईडी फॉग लैम्प मिलता है और सबसे ऊपर आपको एलईडी डीआरएल मिल जाते हैं। पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिल जाती है, reverse parking camera, reverse parking sensors, तो ऐसे कूल फीचर्स आपको इस कार में मिल जाते हैं। और इस कार में आपको दो राइडिंग मोड्स भी मिलते हैं, सिटी और इको। बाकी दोस्तों इस कार में आपको एनालॉग और डिजिटल का इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलता है जिसमें आप कुछ चीज़ों को सेटअप कर सकते हो और इसके जो इंफोटेनमेंट सिस्टम का टच रिस्पॉन्स है वो भी ठीक ठाक है। आपको इस कार में एप्पल कारप्ले और एंड्रॉइड ऑटो की कनेक्टिविटी मिल जाती है और जो स्पेस वगैरह वो भी इस कार में ठीक ठाक है। आप कंफर्टेबल पाँच लोग आराम से इस कार में बैठ सकते हो। अगर बात करें इस कार के इंजन की तो ये आपको सिर्फ पेट्रोल में ही अवेलेबल होती है और इसमें आपको सिर्फ एक ही इंजन का ऑप्शन देखने को मिलता है। 1.2 लीटर के पेट्रोल इंजन में आपको ये कार मिलती है जिसमें आपको 84 bhp की पावर और 113 Nm का टॉर्क देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों मुझे लगता है कि अगर आपका बजट इतना है तो आप डेफिनेटली टाटा पंच की तरफ जा सकते हो। नंबर थ्री पर आती है सुजुकी सेलेरियो। अब दोस्तों ये कार भी उन लोगों के लिए है जिनका बजट कम है और सुजुकी की कार से आप बिल्ड क्वालिटी बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं करना क्योंकि इस कार की जो सेफ्टी रेटिंग है वो है दोस्तों ज़ीरो। तो अगर आपका बजट कम है तो ही आप इस कार की तरफ जाओ, नहीं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप टाटा पंच को भी इसके बदले में ले सकते हो थोड़ा बहुत पैसा जोड़ के। यहाँ पर दोस्तों इस कार का जो बेस मॉडल है एल एक्स आई, उसकी प्राइसिंग है फोर लाख नाइन्टी नाइन थाउजेंड और इसका जो टॉप मॉडल है जो कि आपको ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में मिल जाता है उसकी प्राइसिंग है सिक्स लाख नाइन्टी फोर थाउजेंड। और दोस्तों यहाँ पर ये कार आपको सी एन जी में भी अवेलेबल हो जाती है जिसमें आपको थर्टी फाइव के एम पी एल तक का माइलेज मिल जाएगा। बाकी अगर आप पेट्रोल वाली लेते हो तो उसमें आपको पच्चीस छब्बीस का माइलेज मिलेगा, लेकिन अगर आप सी एन जी लेते हो तो उसमें आपको तकरीबन पैंतीस के एम पी एल तक का माइलेज मिल जाएगा और इसकी प्राइसिंग है सिक्स लाख फिफ्टी फोर थाउजेंड। यहाँ पर दोस्तों ये कार आपको सिर्फ एक ही इंजन ऑप्शन में मिलती है जो कि वन लीटर का पेट्रोल इंजन। यहाँ पर दोस्तों ज़्यादा कुछ फीचर्स तो आपको इस कार में नहीं मिलते हैं, लेकिन फिर भी कार का जो लुक्स है वो बहुत ही बढ़िया है। आपको नए एलॉय व्हील्स अब इस कार में मिल जाते हैं, रिवर्स पार्किंग सेंसर्स आपको इस कार में मिलते हैं, A B S, E B D.
इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी जैसे फीचर भी आपको इस कार में मिल जाता है। मतलब थोड़े बहुत सेफ्टी रिलेटेड फीचर आपको इस कार में तगड़े मिल जाते हैं। इंटीरियर से भी ये कार डिसेंट है, ज़्यादा कुछ अच्छे फीचर्स आपको नहीं मिलते और जो कंफर्ट है वो भी आपको ठीक ठाक इस कार में मिल जाता है। मतलब प्राइस के हिसाब से आपको ठीक ठाक चीज़ें ही इस कार में मिल जाती है। बाकी आप तभी इस कार को लेना अगर आपका बजट कम है, क्योंकि मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ अगर आप थोड़े बहुत पैसे एडअप कर लोगे तो आप काफ़ी अच्छी कार ले लोगे, मतलब टाटा पंच ले लोगे, वो बहुत ही अच्छी कार है। इसके अल्टरनेटिव में आप उस कार को ले सकते हो, नहीं तो इसके अलावा और भी कार्स हैं मार्केट में जिनकी तरफ आप जा सकते हो। नंबर फोर पर आती है एम जी एस्टर। दोस्तों ये कार भी बहुत ही शानदार है, लेकिन जब से क्रेटा लॉन्च हुई है तो लोग उस कार के पीछे ही पड़ गए हैं और इस कार को कोई देख भी नहीं रहा। लेकिन दोस्तों ये कार आपके लिए वर्थ इट हो सकती है। मान लो अगर आप इस कार का बेस मॉडल लेते हो ना, तब भी आप खुश इस कार से रहने वाले हो। यहाँ पर दोस्तों बात करें इस कार की प्राइसिंग की, तो उसके बेस मॉडल की प्राइसिंग है नाइन लाख नाइन्टी एट थाउजेंड और टॉप मॉडल आपको इसका पड़ जाएगा सिक्सटीन लाख नाइन्टी नाइन थाउजेंड का। तो ये इसकी प्राइसिंग है। यहाँ पर दोस्तों इस कार में आपको 1.3 लीटर का टर्बो पेट्रोल और 1.5 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन आपको इस कार में देखने को मिल जाता है। बाकी दोस्तों लुक्स इस कार का बहुत शानदार है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आपका बजट कम है तो आप डेफिनेटली हस्कर बेस मॉडल की तरफ चले जाना, क्योंकि उसमें भी आपको ज़बरदस्त फीचर्स मिल जाते हैं। जैसे कि सामने आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिलेगा, जिसकी जो विजिबिलिटी है वो टॉप और बेस दोनों के ही सेम होने वाली है। आपको एल ई डी डी आर एल मिलेंगे, लेकिन नीचे आपको कोई भी फॉग लैंप देखने को नहीं मिलने वाला है बेस मॉडल में। टॉप मॉडल में आपको ज़रूर मिलेगा। पीछे आपको एल ई डी टेल लाइट और बल्ब इंडिकेटर मिलते हैं। रिवर्स पार्किंग सेंसर्स भी आपको इस कार में मिल जाते हैं बेस में, और टॉप में आपको रिवर्स पार्किंग कैमरा भी देखने को मिल जाता है। बाकी दोस्तों बेस मॉडल में आपको कोई भी एलॉय व्हील्स नहीं मिलेंगे, आपको रिम व्हील्स मिलेंगे व्हील कवर के साथ। बाकी दोस्तों इस कार में आपको ऊपर कोई भी पैनोरामिक सनरूफ और रूफ रेल नहीं मिलता है बेस मॉडल में, लेकिन हाँ अगर आप टॉप मॉडल लेते हो तो उसमें आपको ये दोनों ही चीज़ें देखने को मिल जाती है। दोस्तों बेस मॉडल में भी आपको डुअल टोन इंटीरियर मिलता है और जो ऑफ वाइट कलर का इंटीरियर है उसमें वो आपको सॉफ्ट टच में मिलता है। बाकी दोस्तों कंफर्ट रिलेटेड प्रॉब्लम भी आपको इस कार से नहीं आने वाली, बहुत ही शानदार कंफर्ट आपको इस कार में मिल जाता है। फैब्रिक कोटेड सीट आपको मिलती है, लेकिन अगर आप टॉप मॉडल लेते हो तो उसमें आपको लेदर की सीट मिल जाती है। बाकी दोस्तों यहाँ पर बात करें इस कार की बूट स्पेस की, तो इसमें आपको 475 लीटर की बूट स्पेस मिलती है। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 190 mm का ग्राउंड क्लियरेंस आपको इस कार में मिल जाता है, जो कि मेरे हिसाब से एक एसयूवी के हिसाब से वर्थ इट है। आप आराम से कहीं की भी रास्ता में इस कार को दौड़ा सकते हो। बाकी दोस्तों मैं आपको ज़रूर कहूँगा कि अगर आपका बजट थोड़ा ज़्यादा है तो आप ज़रूर सेकंड टॉप या फिर टॉप वेरिएंट की तरफ जा सकते हो, लेकिन अगर आपका बजट कम है तो आप हंसकर बिल्कुल बेस मॉडल ले लेना, आपको कोई भी पछतावा नहीं होने वाला। नंबर फाइव पर आती है X U V seven double O. दोस्तों ये जो कार है अभी इसकी काफ़ी डिमांड चल रही है, मतलब एक लाख प्लस बुकिंग इस कार की जा चुकी है, तो आप समझ ही सकते हो इस कार की क्या पॉपुलैरिटी चल रही है। अगर बात करें इसकी प्राइसिंग की तो इसका जो बेस मॉडल है एम एक्स, उसकी शुरुआती कीमत है twelve point nine five lakh rupees और इसका जो टॉप मॉडल है ए एक्स सेवन, उसकी प्राइसिंग आपको मिल जाएगी twenty three point seven nine lakh rupees ex showroom. इस प्राइस सेगमेंट में आपको ये कार मिलती है। हालांकि अगर आप एड्रीनो एक्स सीरीज लेते हो तो उसमें आपको ज़्यादा फीचर्स मिलते हैं, लेकिन अगर आप एम एक्स वाली सीरीज लेते हो तो उसमें आपको डिसेंट से ही फीचर्स अवेलेबल होते हैं। हालांकि दोस्तों फीचर्स आपको एक्स यू वी में ज़्यादा मिल जाएंगे, अगर आपका बजट ज़्यादा है तो फिर आप अच्छे फीचर्स वाली X U V seven double O.
ले सकते हो। दोस्तों लुक्स इस कार का बहुत ही शानदार है और इस कार में आपको फाइव सीटर और सेवन सीटर दोनों का ही ऑप्शन मिल जाता है और दोनों में ही आपको अच्छी खासी स्पेस अवेलेबल हो जाती है, तो आपको स्पेस रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। यहाँ पर दोस्तों बात करें इस कार के इंजन की, तो टू लीटर के टर्बो पेट्रोल इंजन के साथ ये कार आती है, जिसमें आपको 200 पीएस की पावर और 380 एनएम का टॉर्क देखने को मिल जाता है। और ये कार आपको डीजल में भी अवेलेबल होती है, जिसमें आपको 2.2 लीटर का डीजल इंजन देखने को मिलता है, जिसमें आपको 182 बीएचपी की पावर और 450 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिल जाता है। फीचर्स भी इस कार में आपको शानदार मिल जाते हैं। सेफ्टी रिलेटेड फीचर भी आपको इस कार में तगड़े मिलते हैं, जैसे कि ABS, EBD, electronic stability, आपको सिक्स एयरबैग्स इस कार में मिल जाते हैं और फाइव स्टार की सेफ्टी रेटिंग के साथ आपको ये कार अवेलेबल होती है। तो बहुत ही अच्छी बात है, आपको सेफ्टी रेटिंग भी इस कार में ज़बरदस्त देखने को मिल जाती है। यहाँ पर दोस्तों इस कार में आपको ऑटोमेटिक पार्किंग मिल जाता है, क्रूज कंट्रोल, ट्रैक्शन कंट्रोल और इस कार में आपको ड्राइविंग मोड्स भी अवेलेबल हो जाते हैं। डुअल डिस्प्ले का आपको पैनल इस कार में मिलता है, जिसमें आपको एक तरफ इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलता है और एक तरफ आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिल जाता है। तो फीचर्स आपको इस कार में एकदम लग्जरी जैसी कार की तरफ मिलते हैं। तो अगर आपका बजट इतने तक है तो आप ज़रूर इस कार को लेने की पूरी कोशिश करना। पैनोरामिक सनरूफ, रूफ रेल्स, ये सारी ही चीज़ें आपको इस कार में अवेलेबल हो जाती है और 200 mm का ग्राउंड क्लियरेंस आपको इस कार में मिल जाता है। तो दोस्तों मैं तो यही कहूँगा कि ये कार आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त पैसा वसूल कार हो सकती है। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही वीडियो लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming video.